नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। देश समेत पूरे विश्व कोरोना की चपेट में है। हालांकि अब लोगों को कोरोना से बचने के उपाय तो पता है, लेकिन कोरोना के बहरूपिया होने के कारण वैज्ञानिकों से लेकर स्वास्थ्य विभाग की परेशानी बढ़ी हुई है, क्योंकि कोरोना जैसे जैसे रूप बदल रहा है ये और ज्यादा खतरनाक होता जा रहा है। वहीं हम आपको कोरोना के एक ऐसे ही वेरिएंट के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके कारण कोरोना की तीसरी लहर को लगभग तय बताया जा रहा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं delta variant की। आसान शब्दों में जब वायरस विभिन्न कारणों से रूप बदलकर और खतरनाक हो जाता है तो इसे न्यू वेरिएंट कहते हैं। इसी तरह अब कोरोना भी सामान्य वायरस की तरह रूप बदलकर नए नए वेरिएंट के रूप में सामने आ रहा है। चूंकि यह वेरिएंट सबसे पहले भारत में मिला था, ऐसे में इसे भारतीय वेरिएंट के नाम से जाना जाने लगा था, लेकिन फिर भारत के नाम पर दबाव बढ़ता देख WHO ने इनको नए नाम दिए हैं। अब कोरोना के वेरिएंट्स को delta, kappa, alpha, beta, gamma आदि के नामों से जाना जाता है। अब बात करते हैं डेल्टा प्लस वेरिएंट की। डेल्टा कोरोना वेरिएंट के रूप में हुए बदलाव की वजह से बना है। डेल्टा वेरिएंट का दूसरा नाम B.1.617.2 है। जानकारों की माने तो कोरोना के डेल्टा प्लस वेरिएंट में इसके स्पाइक प्रोटीन में K417N बदलाव हुआ है। इस नए वेरिएंट के कारण कोरोना की दूसरी लहर में भारत को बहुत नुकसान का सामना करना पड़ा है, जिसके कारण ही वैज्ञानिकों ने डेल्टा वेरिएंट को बता दिया था कि अब खतरा डेल्टा प्लस वेरिएंट को लेकर ज्यादा बढ़ गया है, क्योंकि वैज्ञानिकों का कहना है कि अगर तीसरी लहर आती है तो उसका कारण डेल्टा प्लस वेरिएंट हो सकता है। वैज्ञानिकों की माने तो डेल्टा प्लस वेरिएंट वैक्सीन और इम्यूनिटी दोनों को चकमा दे सकता है। मतलब वैक्सीन जिसे अब तक कोरोना से लड़ाई में सबसे बड़ा हथियार माना जा रहा था, अगर डेल्टा प्लस वेरिएंट वैक्सीन के प्रभाव को कमजोर कर व्यक्ति को अपनी चपेट में ले सकने की ताकत रखता है, अगर ऐसा हुआ तो स्थिति गंभीर होने की आशंका है। डेल्टा प्लस वेरिएंट के लक्षण आखिर है क्या? कोरोना के लक्षणों के समान ही डेल्टा प्लस वेरिएंट के लक्षण कुछ इस प्रकार है, जिसके तहत स्किन पर चकत्ते पड़ना, पैर की उंगलियों के रंग बदलना, बोलने में तकलीफ होना, पेट में दर्द और मितली होना, बुखार, सर्दी जुकाम जैसे लक्षण आम है। हालांकि इन सब के बीच डेल्टा प्लस वेरिएंट के दौरान मरीजों को ये सभी लक्षण और ज्यादा आक्रामक लगते हैं। भारत में डेल्टा प्लस वेरिएंट की क्या है स्थिति? देश के 12 राज्यों में डेल्टा प्लस वेरिएंट के 48 से ज्यादा मामले अब तक सामने आ चुके हैं। इसके लिए 45,000 से अधिक सैंपल की जांच भी की गई है। यह जांच अप्रैल से लेकर जून के महीने तक की गई थी और संक्रमितों के सैंपल से ली गई थी। देश में यह वायरस स्थानीय है। इससे पहले कोरोना वायरस के डेल्टा वेरिएंट का पहला मामला भारत में ही दर्ज किया गया था। इस वेरिएंट की वजह से देश में कोरोना वायरस महामारी की दूसरी लहर देखने को मिली थी। अब तक डेल्टा प्लस के मामले महाराष्ट्र, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, केरल, पंजाब, गुजरात, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, हरियाणा और कर्नाटक में दर्ज किए गए हैं।
अब सवाल यह है कि क्या वैक्सीन कोरोना के इस नए रूप पर कारगर साबित होगी या नहीं, जिसके बाद ये सवाल उठाए जा रहे थे कि क्या कोविड वैक्सीन नए delta variant के खिलाफ लड़ने में सक्षम होगी या नहीं। इसी के जवाब में अध्ययनों ने दावा किया है कि कुछ कोविड वैक्सीन delta variant के खिलाफ प्रभावी साबित हो सकते हैं। इसके साथ ही भारत बायोटेक की कोवैक्सीन और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के कोविशील्ड और रूस निर्मित वैक्सीन स्पुतनिक भी सभी को delta variant के लिए प्रभावी बताया गया है। इसके अलावा यूके के एक अध्ययन के अनुसार फाइजर बायोएनटेक वैक्सीन अस्पताल में भर्ती होने के जोखिम को कम करने में अच्छा प्रभाव दिखाती है। इसके साथ ही दुनिया भर में चिंता की वजह बने कोरोना की delta variant के फैलाव को रोकने में फाइजर वैक्सीन कम प्रभावी है। इजराइल की हेल्थ मिनिस्ट्री ने अपनी शुरुआती स्टडी में ये बात कही है। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक वैक्सीनेटेड लोगों पर delta variant के असर को रोकने में यह फाइजर का 64% तक प्रभावी है। हालांकि भारत में हर दिन उभरते आंकड़े बताते हैं कि हमें अभी भी पूरी सावधानी बरतनी चाहिए और delta variant के बारे में ज्यादा जानकारी हासिल करनी चाहिए। इसके लक्षणों को नजरअंदाज करना खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि जिसे हम मामूली सर्दी जुकाम समझ रहे हैं, कहीं ना कहीं ये कोविड-19 के लक्षण हो सकते हैं। ऐसे में लोगों को डबल मास्क का उपयोग तो करना ही चाहिए, साथ ही साथ सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन भी अभी भी करना अनिवार्य है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।